चलने लगी है कि राष्ट्रपति शासन लगना चाहिए।
देखिए, मैंने कल देखा मायावती जी ने प्रश्न खड़ा किया है और कल हमारे जो प्रवक्ता हैं संबित पात्रा जी, उन्होंने इस पूरे टैप कांड को लेके और सीबीआई की मांग की है। साथ ही साथ उन्होंने ये कहा है कि अप्रत्यक्ष किस्म का आपातकाल है। बात तो ठीक है, क्योंकि केवल राज्य की अस्थिरता को 124A जैसे देशद्रोह से जोड़ना, विधायकों को बंधक बनाना और पूरी कानून व्यवस्था ध्वस्त होना, ऐसे कोरोना के इस कालखंड में भी सरकार किस तरीके से कितने दिन बाड़े में बंद रहेगी, इसका कोई जवाब नहीं है। तो राज्य में अस्थिरता भी है, संवैधानिक संकट भी है, लेकिन इसकी अपनी एक कानूनी और विधिक प्रक्रिया है, संवैधानिक प्रक्रिया है। क्या होगा ये भविष्य के गर्भ में, लेकिन आपातकाल जैसी परिस्थितियां Rajasthan की सरकार ने निश्चित रूप से पैदा कर दी हैं।
क्या विधानसभा का सत्र बुलाए जाने की बात है, क्या बुलाया जाना चाहिए?
देखिए, सत्र आवश्यकता के हिसाब से बुलाया जा सकता है, महामहिम राज्यपाल महोदय को संवैधानिक अधिकार हैं, लेकिन सामान्य तौर पर 21 दिन का नोटिस दिया जाता है। परिस्थितियां क्या बनती हैं, किस तरीके से बनती हैं, वो बुला सकते हैं। लेकिन अभी जिस तरीके का ये घटनाक्रम है, कांग्रेस पूरी जोड़ तोड़ में लगी है। जिस तरीके से कल बीटीपी के लोगों का बयान है, उससे पहले वही बीटीपी के लोग बराबर ये कह रहे थे कि साहब हमें प्रताड़ित कर रहे हैं, हमारी चाबियां छीनी जा रही हैं। तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पर कुछ लोगों को, इंडिपेंडेंट्स को, रीजनल पार्टीज़ को उन्होंने जबरन वहाँ रोका हुआ है। और मुझे नहीं लगता कि सरकार के पास बहुमत है, इसलिए सरकार भयभीत भी है। अब यदि कोई परिस्थिति बनेगी तो देखते हैं आगे क्या होगा।
एक आखिरी सवाल और, केंद्रीय नेतृत्व यानी कि जेपी नड्डा साहब से, बीएल संतोष साहब से भी आपकी मंत्रणा हुई है इस पूरे घटनाक्रम को लेकर, क्योंकि Rajasthan की स्थितियां जगजाहिर है, जनता परेशान हो रही है।
देखिए, संगठन के कामों के बारे में हमारी बातचीत अक्सर होती रहती है और अभी फ़िलहाल जैसी राजनीतिक परिस्थितियां हैं, मैं अध्यक्ष के नाते मेरी संगठन की भूमिका ज़्यादा है। राजनीतिक तौर पर पार्टी का शीर्ष नेतृत्व यहाँ के सब लोग मिलकर तय करेंगे, लेकिन अभी मैं मेरे संगठन के कामों के सिलसिले में उनसे बात करता हूँ।
प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर Satish Poonia ने बातचीत की है First India News से और इनका कहना है कि जो वर्तमान सियासी हालात चल रहे हैं उसे लेकर उन्होंने राष्ट्रपति शासन जैसी बात भी कही है, खासतौर पर यहाँ पर आपातकाल जैसी स्थिति उन्होंने बताई है। कैमरा पर्सन राम।